Welcome back again. So last video में हमने अपनी ये प्रोडक्ट लिस्ट यहाँ पर डिस्प्ले की थी। ओके, सो इस वीडियो में हम एक model क्रिएट करेंगे। ओके, model हम इसलिए क्रिएट करेंगे because जब हम इस ऐड टू कार्ट के ऊपर क्लिक करेंगे तो हम अपने लोकल डेटाबेस के अंदर अपना कार्ट की वैल्यू जो है वो स्टोर करेंगे, ठीक है। सो उस पर्पज़ के लिए हमें model चाहिए, ठीक है। सो model से क्या होगा, model से हम डायरेक्टली मैप करेंगे वैल्यूज़ को अपने एसक्यूलाइट डेटाबेस के अंदर for storing and for fetching, ठीक है। So that's an easy approach कि आप एसक्यूलाइट के अंदर किस तरह से इसको स्टोर करें, ठीक है। नाउ इसको मैं यहाँ से हाइड कर देता हूँ और यहाँ ये जो हमारे पास लिब फाइल है इसके अंदर आप एक डार्ट फाइल क्रिएट करें एंड आप इसको नेम दे दें cart underscore model. Okay, and then आप यहाँ पर क्लास, ओके, एंड आप इसको नेम दे दें कार्ट एंड आप नीचे आ जाएं। ओके, सो यहाँ पर आप, यहाँ पर आपने क्या करना है, आपने पाँच और सॉरी not five, आपने ये तमाम जो चीज़ यहाँ पर स्ट्रिंग्स हैं ये आपने क्रिएट कर लेनी है। ये किस पर्पज़ के लिए, ये इस पर्पज़ के लिए ये जो आपका cart model है, ओके, जब मैं ऐड टू कार्ट करूँगा तो यहाँ से इस प्रोडक्ट की, ओके, इस प्रोडक्ट की ID which is going to be this product ID, okay, और ये इंटीजर जो है ये हमारे पास प्राइमरी की होगी, जो कि हम प्रोडक्ट आईडी को एज अ प्राइमरी की यूज़ करेंगे because ये हमारे पास यूनिक है, क्योंकि हम यहाँ से इंडेक्स को as a product ID use करेंगे, ठीक है। सो इन केस अगर आप एपीआई यूज़ कर रहे हैं तो आपके पास अपनी प्रोडक्ट आईडी यहाँ पर आएगी, ठीक है। सो आप इस तरह से इसको मैनेज कर सकते हैं। Now the thing is that जब आप इसको ऐड टू कार्ट करेंगे, ओके, तो यहाँ से आपको प्रोडक्ट का नेम चाहिए, प्रोडक्ट की इनिशियल प्राइस, इनिशियल प्राइस ये टेन है, ओके, ये आपको चाहिए। Then product की price, for the time being product की प्राइस यहाँ पर हमने इसलिए पैरामीटर ऐड किया है, जब हमारे पास कार्ट बन जाएगा तो कार्ट के अंदर जिस तरह आपने डेमो में देखा, जब मैं प्लस आइकन के ऊपर क्लिक करूँगा तो मैं इसको आ, इसकी वैल्यू को चेंज करूँगा, ठीक है। सो उसके लिए हमने प्रोडक्ट की प्राइस यहाँ पर एक यूज़ किया, ठीक है, यहाँ पर ये वेरिएबल हमने क्रिएट किया। Then we have quantity, quantity मतलब ये कि हमें ये वन के जी चाहिए, ये टू के जी चाहिए, ये थ्री के जी चाहिए, ठीक है। जब हम ऐड करेंगे तो हम अपने कार्ट के अंदर बताएंगे कि हमें थ्री के जी चाहिए, फोर के जी चाहिए। Then we have this tag, tag का मतलब यहाँ पर ये है कि मैंगो मुझे two unit quantity two tag K G, ठीक है, two K G. Then we have this banana, so यहाँ पर ये डजन में है तो ये यूनिट टैग क्या होगा, डजन्स, ओके। Then image, और इमेज का ये यूआरएल आ रहा है तो वो भी हम अपने इसके अंदर स्टोर कर लेंगे, ठीक है। नाउ यहाँ पर आपने क्या करना है, आपने अब इसका कंस्ट्रक्टर क्रिएट करना है, ओके। सो वो भी बड़ा सिंपल है, आपने क्या करना है, Okay, simple. Okay, just hold on a second, this, okay, then आपने ब्रैकेट एंड यहाँ पर आपने इसको सेमी कॉलन के साथ क्लोज कर देना है। ओके, एंड ये आपका कंस्ट्रक्टर बन गया। नाउ यहाँ पर आपने क्या करना है, दिस डॉट आईडी, ये आपकी जो है ये प्राइमरी की होगी, ठीक है। ये हम ऐड करना चाहें तब भी हमारी मर्जी है, नहीं हम यहाँ पर इसको कहेंगे कि रिक्वायर्ड है, ओके, क्योंकि हम ऑटो इंक्रीमेंट नहीं करेंगे। नाउ अब आपने करना क्या है, आपने सिमिलरली यहाँ पर ओके बाकी ये तमाम के लिए यहाँ पर कोड पेस्ट कर देना है। ओके, सिमिलरली जिस तरह ये आप देख सकते हैं, इसको मैंने जूम भी कर दिया है, ठीक है। सो आपने यहाँ पर कंस्ट्रक्टर के अंदर सारी चीज़ें मेंशन कर देनी है, बिकॉज कंस्ट्रक्टर के थ्रू हम इसको मैप करेंगे, ठीक है। नाउ अब आप क्या करना है, आपने क्या करना है, आपने cart okay from map okay and आप इसको यहाँ पर मैप प्रोवाइड करेंगे, ठीक है। एंड यहाँ पर आप इसको बताएंगे कि आपकी जो वैल्यू होंगी वो dynamic, okay and then dynamic, okay and then आप इसको नेम दे दें रिसोर्सेज, ओके। रिसोर्सेज का नेम देने के बाद आपने यहाँ पर नीचे आ जाना है, ओके एंड देन आप इसको यहाँ पर कॉलन, ओके आईडी जो ऊपर आपके पास है, okay then this resources, okay ये आपने यहाँ पर कर लिया। एंड देन इस रिसोर्सेज के अंदर आपने ये जो, ये जो आपके पैरामीटर का नेम है वो आपने यहाँ पर इसको शो करना है, ओके। देन आपने यहाँ पर सेमी कॉलन के साथ इसको ब्रेक करना है, ओके। ब्रेक करने के बाद आपने नीचे ये तमाम प्रोसीजर जो है ये रिपीट करना है बाकी तमाम मेंबर्स के लिए, ठीक है। नाउ द थिंग इसके मैंने ऑलरेडी यहाँ पर अपने पास ये कॉपी पेस्ट कर रखे हैं just to save the time, okay. So यहाँ पर मैंने पेस्ट कर दी है। Okay, let me check, uh, the mistake I'm making here. Okay, so cart, cart from dot map, okay, then we have this dynamic resources, okay. So यहाँ पर हम मिस्टेक कर रहे थे, ओके, दिस वन, ओके, ये इक्वल टू है, नॉट सेमी कॉलन। अब देखें यहाँ पर ये जितने भी आपके ये जो नेम है ना पैरामीटर्स के, ये सेम होने चाहिए, ठीक है। ये जो आपके यहाँ पर नेम है और यहाँ पर ये जो आप इनको नेम प्रोवाइड कर रहे हैं ये सेम होने चाहिए, ठीक है। नाउ अब आपने क्या करना है, अब आपने टू मैप करना है, ठीक है, मैप, ओके। देन आप अगेन इसको यहाँ पर स्ट्रिंग, ओके, स्ट्रिंग के बाद आप इसको object, okay, object which is going to be a null safety object and question mark आप इसको यहाँ पर ऐड कर दें, okay, dot to map, okay. Maybe आपको इस चीज़ों इनकी समझ ना आ रही है फॉर द टाइम बीइंग, लेकिन आप मेरे साथ कैरी करें, आपको होपफुली आगे जो है आपको इसको तमाम चीज़ों की क्लियर, अ, हो जाएगी जब हम इसको कार्ट के अंदर ऐड करेंगे। देन आपने क्या करना है, रिटर्न, ओके। अब रिटर्न के अंदर यहाँ आपके पास फर्स्ट क्या था, आईडी, वो अब आप इसको यहाँ पर करेंगे, ठीक है। देन आपके पास क्या था, प्रोडक्ट आईडी, आप यहाँ पर okay product ID and then आपने प्रोडक्ट आईडी कर दी, ठीक है। देन आपने क्या करना है, आपने यहाँ पर uh, again, uh, question mark, okay. Then आपके पास थर्ड क्या है, product name, okay, product name, and then आप यहाँ पर इस प्रोडक्ट नेम को प्रोवाइड कर देंगे, ठीक है। And now just to save the time मैं क्या करता हूँ, मैं यहाँ पर बाकी तमाम ऐड कर लेता हूँ, ठीक है, जितने मेरे पास ये तमाम थे इन, इन सबको मैंने यहाँ पर ऐड कर दिया और मैं आपको जूम करके दिखा भी देता हूँ, थोड़ा सा और जूम कर देता हूँ, ओके, ये आप देख सकते हैं। देन आपने यहाँ पर सेमी कॉलन ऐड कर देना है and then we are done. अब हमने जो है हमारा model जो है ये हमने क्रिएट कर लिया है, ठीक है। सो model क्रिएट करने के बाद अब हमने क्या करना है, अब हमने, अ, डेटाबेस क्रिएट करना है, ठीक है। So I think, um, that's it from this video. अगर आपकी वीडियो पसंद आई हो तो लाइक करें, शेयर करें, सब्सक्राइब करें and I will see you in the next video. Next video में मैं आपको बताऊंगा कि डेटाबेस कैसे क्रिएट करते हैं एसक्यूएलाइट का और हम प्रोडक्ट का जो डेटा है वो हम किस तरह ऐड करेंगे, ठीक है। सो हम एक क्लास बनाएंगे और उस क्लास के थ्रू फिर हम अपने प्रोडक्ट्स का डेटा एसक्यूएलाइट डेटाबेस के अंदर ऐड करेंगे और देन उसके बाद फिर हम उनको अपडेट करेंगे, डिलीट करेंगे और मैं आपको एक पूरा product at the end of this, um, tutorial series आप एक, um, आपके पास जो पूरा cart system की ऐप है वो आपके पास डिज़ाइन हो जाएगी, ठीक है। So thank you so much and I will see you in the next video.